डियर स्टूडेंट्स, इस क्वेश्चन में आपको दिया हुआ है एक इंटीग्रल I जो कि है integration of one upon square root of multiplication of sine cube x and sine of x plus alpha with respect to x. तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले तो मैं sine of x plus alpha को एक्सपेंड करूंगा आइडेंटिटी लगाकर। आइडेंटिटी है sine of A plus B is equal to sine A cos B plus cos A sine B. इस आइडेंटिटी को यूज करके मैं sine of x plus alpha को लिख सकता हूं sine of x cos alpha plus cos x sine alpha. तो इस तरह से मैं इंटीग्रल I को लिख सकता हूं। अब यहां पर, यहां ब्रैकेट्स में से मैं साइन एक्स को कॉमन ले लूंगा। अब आप देखोगे इन दोनों टर्म्स में साइन एक्स तो कॉमन है ही नहीं, लेकिन फिर भी देखते हैं हम साइन एक्स कॉमन लेते तो यह क्या रह जाता है। मैं आपको करके बताता हूं। देखिए यहां से अगर मैं साइन एक्स कॉमन लेता हूं, बाहर आ जाता है तो ये बन जाता है साइन फोर एक्स, लेकिन इस टर्म्स में साइन एक्स है ही नहीं, बट फिर भी मैं अगर मैं कॉमन लेने की कोशिश करूंगा तो यह क्या हो जाएगा, साइन एक्स डिवाइड हो जाएगा, क्योंकि इसके पास तो साइन एक्स है ही नहीं। अब कॉस एक्स से डिवाइड हो रहा है साइन एक्स, तो ये बन जाता है कॉट एक्स। तो इस तरह से इन दोनों टर्म से साइन एक्स कॉमन लेने से क्या हुआ, यहां से तो साइन एक्स चला गया बाहर और यहां से कॉस एक्स का बन गया कॉट ऑफ एक्स। अब आपको मैं एक चीज बताना चाहता हूं कि ये जो अल्फा है ना, कोई वेरिएबल नहीं है, अल्फा एक कांस्टेंट है। अब चूंकि अल्फा एक कांस्टेंट है इसलिए कॉस ऑफ अल्फा और साइन ऑफ अल्फा दोनों कांस्टेंट नंबर्स की तरह ट्रीट किए जाएंगे, इसमें वेरिएबल सिर्फ एक्स है। तो चलो आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पे देखिए स्क्वायर रूट में है sine raise to the power four x, इसको स्क्वायर रूट से बाहर निकाला जा सकता है। जब ये स्क्वायर रूट से बाहर निकलेगा तो बन जाएगा साइन स्क्वायर एक्स। इसको मैं लिखता हूं। अब यहाँ देखिए साइन स्क्वायर एक्स डिनोमिनेटर में है, अगर ये न्यूमरेटर में जाएगा तो बन जाएगा कॉसेक स्क्वायर एक्स। अब एक काम करते हैं, ये cos alpha plus cot x sine alpha को मैं एक अनदर वेरिएबल टी अज्यूम कर लेता हूं। डिफ्रेंशिएट करते हैं। डिफ्रेंशिएट करने पे क्या होगा, कॉस अल्फा तो कांस्टेंट टर्म है, जीरो बन जाएगा। कॉट एक्स का डिफ्रेंशिएशन होता है minus cosec square x, sine alpha यहाँ पे कांस्टेंट है बट मल्टीप्लाइड है इसलिए एज it is रहेगा, और ये है विद रिस्पेक्ट टू एक्स। इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई करेंगे। सिंप्लीफाई करने पे मुझे मिलेगा cosec square x dx is equal to minus one upon sine alpha multiplied by d t. अब यहाँ पे सब्सटीट्यूट करते हैं, cosec square x d x की जगह तो मैं ये वैल्यू सब्सटीट्यूट कर दूंगा और ये स्क्वायर रूट में जो क्वांटिटी है इसकी जगह मैं टी सब्सटीट्यूट करूंगा, तो इंटीग्रल I बन जाएगा। इसको ऐसे भी लिखा जा सकता है, इंटीग्रेट करने पे हमें मिलेगा, इसको सिंप्लीफाई करेंगे और सिंप्लीफाई करेंगे। अब यहाँ पे टी की वैल्यू वापस सब्सटीट्यूट करते हैं। अब ये देखिए कॉट एक्स को मैं फिर से एक बार खोल देता हूं, इसको लिख देता हूं cos x upon sine x, तो ये बनेगा। थोड़ा सा और सिंप्लीफाई करेंगे तो हमें मिलेगा, हमें ये फॉर्म मिलेगी। अब आप यहाँ न्यूमरेटर को ध्यान से देखिए, ये है cos alpha sine x plus cos x sine alpha. आपको याद होगा ये क्या बन सकता है, ये बन सकता है sine of x plus alpha. ठीक है, इसको फिर से हम लिखेंगे, यही इसका फाइनल आंसर है।